अस्सलाम welcome to back my channel. कैसे हैं आप सब? रोज़मर्रा की तरह आज भी हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ज़बरदस्त और इजी रेसिपी। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे आलू मटर का पुलाव, वो भी सिर्फ ओनली फाइव मिनट्स में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम आपके साथ आलू मटर का इंतहाई इजी रेसिपी वाला पुलाव शेयर करेंगे। ये पुलाव हम ओनली फाइव मिनट में रेडी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आलू मटर का इंतहाई इजी रेसिपी वाला पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर आलू लेंगे हाफ़ के जी, मटर लेंगे हाफ़ के जी। तो चलिए अब हम इनको जल्दी से मैरिनेट कर लेते हैं। अब हम इसमें एक प्याली दही ऐड करेंगे। अब हम इसमें दो कटी हुई टमाटो ऐड करेंगे। अब हम इसमें ग्रीन चिली पेस्ट ऐड करेंगे टू टेबल टीस्पून। अब हम इसमें one table teaspoon red chilli flakes add करेंगे। अब हम इसमें वन टेबल टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे। इसमें कुटी हुई काली मिर्च और कुटा हुआ गरम मसाला ऐड करेंगे वन टेबल टीस्पून। अब हम इसमें कटा हुआ पुदीना ऐड करेंगे। ये मेरे पास कटा हुआ पुदीना है, वो मैं इसमें ऐड करूँगी। अब हम इसमें चुटकी भर फूड कलर ऐड करेंगे और इसे हाथों की मदद से अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने मिक्सचर को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसको दो मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। तब तक के लिए हम अपना तड़का रेडी कर लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम दो अदद बड़ी प्याज लेंगे, जिसमें हम एक प्याली ऑयल ऐड करेंगे। यहाँ पर हमारे प्याज का कलर चेंज हो चुका है, ये देखें। अब हम इसमें इमली का पानी ऐड करेंगे। ये मेरे पास 100 ग्राम इमली थी, जिसे मैंने पानी में भिगो कर रख दिया था। इमली के पानी से मैं इसका तड़का लगाऊँगी। यहाँ पर हम छः अदद लीमू लेंगे, जिन्हें हम इस तरह कटिंग कर लेंगे। अब हम इसमें वन टेबल टीस्पून चाट मसाला, वन टेबल टीस्पून लाल कुटी हुई मिर्च, one table teaspoon black pepper powder, half table teaspoon नमक, one table teaspoon chicken powder add करेंगे और इस तरह लीमू में इनको भर लेंगे इस मसाले को। अब हम ये लीमू इस मिक्सचर में ऐड कर देंगे। ये देखें हमारा तड़का अच्छे से रेडी हो चुका है। ये लीमू हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसमें मैरिनेट मिक्सचर ऐड करेंगे। हम इस मिक्सचर को ओनली फाइव मिनट तक अच्छी तरह से भून लेंगे। फिर हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। अब हम इस मिक्सचर में वन टेबल टीस्पून सिरका ऐड करेंगे।
हमारा मिक्सचर बहुत अच्छे से रेडी हो चुका है। यहाँ पर मेरे पास हाफ़ के जी चावल हैं। अब मैं इसमें वन के जी पानी ऐड करूँगी। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे और इसे बॉयल होने के लिए रख देंगे। मेरे पास हाफ़ के जी बासमती चावल हैं, जिन्हें मैंने एक घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पानी अच्छे से बॉयल हो चुका है। अब हम इसमें चावल ऐड करेंगे। एंड पे इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चावलों में पानी अच्छी तरह से ड्राई हो चुका है। अब हम इसको दम पर लगाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बहुत ज़बरदस्त आलू मटर का पुलाव रेडी हो चुका है। फाइनल लुक आपके सामने है। फाइव मिनट में ज़बरदस्त आलू मटर का पुलाव रेडी हो चुका है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ लगे बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। अपनी बहुत सी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।